यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ इस तरह का कोई वायदा उनकी ओर से नहीं किया गया है लेकिन फिर भी आंगनबाडी वर्कर्ज का धर्ना आज भी लगातार जारी है और जेल भरो आंदोलन आज उनकी ओर से शुरू किया जाएगा तो जेल जाएंगी आंगनबारी वर्कर्ज और अपने प्रदर्शन को उगर रूप दे देंगी तो आंगनबारी वर्कर्ज आज से जेल भरो अंदोलन की शुरुआत करने जा रही है तो इनका प्रदर्शन लगातार उग्र होता जा रहा है साथी आपको बता दे कि समान काम समान वेतन समेत कई अर्न्य मांगों को लेकर अंदोलन इनकी ओर से किया जा रहा है तो आपको बता दे कि सीम कटर से मुराकात होने के बाद भी सहमती दोनों में नहीं बन पाई जिसके बाद अभी तक ये धर्ना प्रदर्शन लगातार जारी है तो जेल भरो अंदोलन की शुरुवात उनकी ओर से आज की जाएगी और अपने अंदोलन को आगे बढ़ाने के लिए जो भी रणनिती उनकी ओर से बनाई जाएगी वो भी आज उनकी ओर से ताई की जाएगी तो इस वक की बड़ी खबर आपको दे रहे हैं करनाल से आंगन बाडी वरकर्द की ओर से धर्ना प्रदर्शन लगातार जारी है आज जेल भरो अंदोलन आंगन बाडी वरकर्द की ओर से शुरू किया जाएगा तस्वीरे आप देख सकते हैं पिछले काफी लंबे वक्त से इन तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि कितना उग्र आंदोलन इनकी ओर से किया जा रहा है भारी संख्या में आंगन बाडी वरकर्द यहां पर गया कि इस तरह की कोई भी वायदा उन्होंने नहीं किया था और घोशना पत्र में इस तरह का कोई वायदा उनकी ओर से नहीं किया गया था लेकिन वाबजुद इसके सहमती नव बन पाने के कारण अभी तक आंगनबारी वर्कर का धरना लगातार जारी है तो तस्वीरें वीक मांगर भी उनकी ओर से प्रदर्शन किया गया अब जेल भरो आंदूलन आज उनकी ओर से शिरू किया जाएगा तो यह कैस दकते हैं कि अपनी वांगो को लेकर लगातार यह धरना प्रदर्शन जारी रखेंगी जब तक सरकार इनकी मांगो को नहीं मान लेती झाल झाल